Hello friends and welcome to my YouTube channel Genius Expert. और आज हम सॉल्व करने वाले क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि एक आदमी है, ठीक है, एक मैन जो कि स्विम कर रहा है river में with and against water at the rate of 15 kilometre per hour and 5 kilometre per hour. समझिए, देखिए यहाँ पर आपका जैसे river है, ये इंसान जो है आपका, ये आपका क्या कर रहा है, स्विमिंग कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका खुद का जो स्पीड है, that is velocity हम बोल सकते हैं, ये है आपका। देखिए a man swim with in a river with, with यानी कि उसका खुद का, पहले क्या दे रखा है 15 किलोमीटर पर आवर, तो इसका खुद का जो है 15 किलोमीटर पर आवर है। अगेंस्ट वाटर, तो अगेंस्ट वाटर का जो है आपका वेलोसिटी, अगेंस्ट वाटर क्या कि अगर ये आगे जा रहा है तो इसके अगेंस्ट जो पीछे जो ऐसे ऐसे करके वेव जो है river का फ्लोइंग, वो आपका इस तरफ डायरेक्शन में जा रहा है, तो इसका क्या है वेलोसिटी 5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है कि इस river का जो है, ठीक है, मैन का खुद का स्पीड स्टील वाटर में, स्टील वाटर को वैसा वाटर कहते हैं जैसे कोई एक पॉन्ड सा हो गया ना जहाँ पे पानी जमा है, ठीक है, तो वहां पे आपका क्या होगा, फ्लोइंग कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल वहां पे पानी जमा का जमा है, that is water जो है यहाँ पे स्टैग्नेंट है। तो यहाँ पर जो ये क्या होगा कि आपका जो है उसका जो है यहाँ पे find the man's speed in still water. Still water में अगर वो स्विमिंग कर रहा है, करेगा, ठीक है, तो उस वक्त उसका स्पीड कितना होगा। और आपको दूसरा चीज क्या निकालना है कि आपका जो है उस स्पीड river का, river का यानी कि ये वाले river का, इसमें जो है उसका जो river का स्पीड है, नदी का जो स्पीड है उसका आपको निकालना है, ठीक है। तो मतलब ये जितना फोर्स इधर लगा रहा है उसके अगेंस्ट में इधर कुछ लग रहा है, तो मतलब क्या है, सिंपल जो हमें पहले गिवन है वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें लेट मानना होगा। देखिए जो जो चीज हमें दिया नहीं होता है और हमें निकालना है तो हम क्या करते हैं, एक्स वाई ऐसा कुछ मान लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर मान लेंगे let speed of man in still water, ठीक है, ये वाले वाटर में, that is steel water में आपका क्या होगा, उसका स्पीड कितना होगा, ये हम मान लेते हैं, सपोज एक्स मान लेते हैं, ठीक है। एंड दूसरे वाले का मान लेते हैं and speed of मैन इन, ये हम मान लेते हैं river का, ठीक है, river में जब वो स्विमिंग करेगा तो मतलब ये क्या है कि स्पीड ऑफ river डायरेक्ट लिखेंगे, river का हम मान लेते हैं, तो river का अगर हम y मानते हैं, ठीक है, ये x माने हम स्टील वाटर का, ये मैन का है, और river का जो खुद का है that is river का जो स्पीड है वो y है। अब यहाँ से आपका देखिए इक्वेशन क्या बनेगा, उस एक बहुत ही सिंपल सा छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन काफी लोग इसमें भी गलत कर देते हैं, ठीक है, बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है, इसमें देखिए करना क्या है। सबसे पहले तो आपको यहाँ से इक्वेशन बनाना है, तो आपको देखिए एक river का, देखिए river का सबसे पहले देखते हैं, यहाँ से आपका देखिए ये आदमी जो है इस तरफ स्विम करेगा, ठीक है, इस तरफ आपका कम लग रहा है, कम लग रहा है मतलब क्या है, इसका स्पीड क्या है, that is यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं, ये 15 किलोमीटर पर आवर ये मैन का है, ठीक है, मतलब क्या कि ये आदमी अगर इस तरफ जा रहा है तो वो किस, किसकी मदद से, वो river का स्पीड है और प्लस का उसका खुद का स्पीड, यानी कि x प्लस वाई दोनों मिला के वो इतना, ठीक है, वो आगे बढ़ रहा है। देखिए अगर सपोज कि अगर हम मानते हैं कि ये river का स्पीड ज्यादा हो जाए, मतलब क्या कि अगर river का स्पीड ही ज्यादा है, उस इंसान का कम है, तो क्या वो उतने तेज जो आपका स्पीड है उस river का, उसमें क्या वो स्विमिंग कर पाता, इधर जाएगा तो वो तो ऐसे एकदम वेव उसको क्या करेगा, उठा के इधर ले आएगा, ठीक है, बहुत दूर, तो ऐसे में तो वो स्विमिंग कर ही नहीं पाएगा। यानी कि क्या कि ये जो है स्विमिंग तभी कर रहा होगा जब इसका जो है x प्लस वाई, यानी कि इसका स्टील वाटर में, ठीक है, that is इसका खुद का जो है, ये इसका खुद का जो है और प्लस का river का, ये दोनों जुड़ रहा है तभी ये आपका स्विमिंग कर रहा है, आगे बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आपका देखिए क्या होगा, हम यहाँ से लिख सकते हैं x प्लस वाई जो है ये इसका खुद का है, विथ, विथ का जो है fifteen centimetre, 15 kilometre per hour, ठीक है, आवर में ही निकाल लेते पहले, बाद में अगर कन्वर्ट करना होगा तो कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे आपका ये हो गया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन में, दूसरे पॉइंट में ये आपका इक्वेशन 1 मान लेते हैं। दूसरा देखिए आपका दूसरा क्या बोल रहा है, स्पीड ऑफ river. अभी हम आपको सिचुएशन क्या बताएँ, देखिए इसको सिचुएशन को देखिए, अगर आपका river का स्पीड निकालना है आपको, तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो river का स्पीड है, वो क्या है, दैट इज ये जो आदमी आगे बढ़ रहा है तो इसका ज्यादा है ना, क्योंकि ये जो है river का भी स्पीड लिए हुए है और ये खुद का तो लिए हुए ही है, ठीक है, तो मतलब ये ज्यादा है इसका खुद का स्पीड, दैट इज, तो खुद का स्पीड कितना है, हमने माना है खुद का स्पीड x, तो ये वैल्यू ज्यादा होगा और ये हम इसमें y माइनस कर देंगे तो हमें जो है river का स्पीड मिल जाएगा। दैट इज हमारे जो यहाँ पे दिया है फाइव किलोमीटर पर आवर, ये हम लिख लेंगे अगेंस्ट में, समझ रहे हैं ना। जैसे ये इंसान आगे बढ़ेगा तो क्या है, ये river का खुद का तो ले रहा है और river का भी, तो दोनों जोड़ के कितना फिफ्टीन ये खुद ले रहा है। अब यहाँ पे आपको क्या निकालना है, river का स्पीड। river का स्पीड, अब देखिए river का स्पीड ज्यादा है या वैल्यू कम है, वो पता कैसे करेंगे, सिंपल है, ये आदमी का अगर ज्यादा है वैल्यू, इसका मतलब x ज्यादा है, x ही तो माने है आदमी का, तो मैन का तो x ज्यादा है, यानी कि आप बड़ा है ये पॉजिटिव नंबर, ठीक है। अब इसमें आप y माइनस करोगे तो ये अगेंस्ट का निकलेगा ना, ये जितना इधर फोर्स लग रहा है उसके अपोजिट में एक पॉइंट फोर्स लगता है, पढ़े हैं हम क्लास टेन में, इलेवन में उसी को इसको दूसरी तरीके से हम लोग यूज करते हैं, लॉज ऑफ मोशन का फर्स्ट वाला पार्ट थे, सेकंड पार्ट में। यहाँ पे देखिए थर्ड वाला इक्वेशन में क्या बोलता है, इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन, ठीक है, वो होता है ना आपका एक्शन और रिएक्शन, तो बस ऐसे समझिए। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, फाइव किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा इक्वेशन क्या बन जाएगा, x minus y equals to five kilometre per hour, ये सेकेंड इक्वेशन बन जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। अ, अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, इसको समझने में, देन आप वीडियो को थोड़ा सा पीछे से करके देखिए, ठीक है, थोड़ा सा रिवाइंड करके देखिए। I hope कि आपको समझ में आ जाएगा हम क्या कहना चाह रहे हैं कि अगर इंसान जो इधर जा रहा है, पीछे का फोर्स लग रहा है, पीछे का फोर्स क्या होगा, ऑलवेज कम होगा, तभी तो ये आगे बढ़ रहा है। मतलब ये एक्स हम माने इंसान का, मैन का, तो एक्स बड़ा हो गया, वैल्यू माइनस कर देंगे वाई। river का क्या हुआ, river का इस साइड डायरेक्शन में जा रहा है ना, इस तरफ, आदमी क्या कर रहा है, इस तरफ डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब क्या वाई जो है कम होगा, माइनस वाई, ठीक है, वैल्यू छोटा में बड़ा में छोटा माइनस करते हैं, तो ये आपका आ गया इसका river का, तो बस वही किए। अब देखिए यहाँ तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब यहाँ से करेंगे क्या हम, सिंपल इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे, x माइनस वाई। देखिए क्या क्या कट रहा है सबसे पहले। अब यहाँ पे देखिए हमें जो है सब्सट्रैक्शन करने का जरूरत नहीं पड़ा क्योंकि ये ऑलवेज कट रहा है, कट रहा है दैट मीन्स हम यहाँ से लिख सकते हैं इस तरह कि एडिंग Adding one and two we get, देखिए हमें जो है वन और टू को ऐड करते हैं तो यहाँ से x plus y equals to fifteen, x minus y equals to five, ये कितना हो गया, plus minus cancel, two x equals to, ये आपका आ गया ट्वेंटी, टू से यहाँ कैंसिल कर दीजिए टेन, दैट इज आपका x इक्वल्स टू टेन आ गया। अब देखिए x हमें टेन मिल गया, हमें y भी तो निकालना होगा। अब y हम क्या करेंगे, किसी भी एक इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो यहाँ से देखिए x minus y equals to five दे रखा है, इजी यही लग रहा है तो इसमें पुट कर देते हैं ten minus y equals to five, इसको पॉजिटिव लाना है तो यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं। Y को हम यहाँ पे टेन तो रहने देंगे, माइनस फाइव कर देंगे, इस फाइव को इस साइड ला देंगे और ये माइनस को पॉजिटिव बनाने के लिए इस डायरेक्शन में लाएंगे, ठीक है, इस तरफ लाएंगे। तो ये y जो आपका यहाँ से क्या आ जाएगा, y इक्वल्स टू फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो y इक्वल्स टू फाइव आ गया। अब देखिए y x ये मिल गया, इसका यूनिट के साथ लिख देते हैं, ये आपका है किलोमीटर पर आवर, ठीक है, और ये आपका किलोमीटर पर आवर। तो ये आपका क्या निकला, x और y निकला। हमें निकालना क्या था, x और y ही तो निकालना था। यहां से आप लिख सकते हैं lastly speed of, speed of man in still water, ये आपका आ जाएगा। इसको हम माने थे बेसिकली x, x बराबर that is ten, ten kilometre per hour and, and speed of river, speed of river ये हम माने थे y, y इक्वल्स टू आ जाएगा, ये देखिए आपका फाइव आया है, फाइव किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो ये आपका दोनों ये निकल गया। तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। एक लाइक तो बनता है अगर आपको समझ में आया होगा तो। सब्सक्राइब नहीं किए तो कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस मिलती रहे, नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। तो take care, thank you so much.